हलो फ्राइंज, टेक्निकल हाउ टू हिंदी में आप सभी का स्वागत है दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऐसे 42 एप्स की बारे में जिन्हें कवर्मेंट ने बहुत ही टेंजरस बताया है तो अगर आप इन 42 एप्स में से कोई भी एक चला रहा है तो आपको ये एप फॉरण अपने मोबाईल से हटा लेने चाहिए तो कौन से ये एप है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा लेकर दोस्तों, इस से पहले मैं कि इस वीडियो में आगे बढ़ू अगर आपने मेरे इस चैनल को, टेक्निकल हाउ टू हिंदी को अब ये तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज फॉरण करें ताकि ये आप कोई भी नए वीडियो को मिस ना करें तो चलिए जानते हैं, वो कौन सी 42 एप हैं, जिने गवर्मेंट ने डेंजरस बताया है, दोस्तों, गवर्मेंट ने ये भी बताया है कि ये जो एप हैं, वो डेटा को लीक कर रहे हैं, हाली में सरकार ने एक एडवाइजरी भी जारी की है, जिसमें LAC यानि की Line of Actual Control पर तैनाज जवानों को कुछ चीनी मोबाइल एप हटाने के लिए भी बोला गया है, एप हटाने के साथ ही फोन को री फॉर्मेट करने की एडवाइज भी दी गई है, एडवाइजरी के मुताबिक विदेशी खुपिया एजेंसियां, स्पेशली चीन और पाकिस्तान, इन एप का यूज करके डेटा को चोरी कर रहे हैं, होम मिनिस्ट्री ने एक एडवाइजरी जारी कर 42 एप्स को लिस्ट डाउन किया है, और यहां मैं आपको उनी एप्स के बारे में बता रहा हूँ, इन मैंसे कोई भी एप्स ऐसा है, जिनका आप यूज करते हैं, तो आपको उस एप्स को फॉरण हटा लेना चाहिए, तो दोस्तों इन एप्स को मैं बोलने जा रहा यह एक फाइल ट्रांसफर एप्लिकेशन एप है, तीसरे आपका नाम है वी चैट, यह एक मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है, और जिसके चरी आप चैट भी करते हैं, चोथा एप है वी आई बो, यह एक माइक्रो ब्लॉगिंग साइट है, दोस्तों पाचबा है यूसी आटवा है यूसी ब्राउजर, यह एक तरह का गूगल ग्रोम की तरह आप बूल सकते हैं कि ब्राउजर है, नवा है पैरलल स्पेस, दसवा है वीवा वीडियो क्यू यू, यह एक तरह का वीडियो एडिटिंग एप है, दोस्तों इसके अलाबा, पूरे 42 एप्स में आपको फॉरण हटा लेना चाहिए, तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको यह जो वीडियो है पसंद आया होगा, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तिल दैन, टेक केर, गुड़ बाई